फिल्म की शुरुआत एक डरे हुए आदमी को दिखाते हुए होती है जो जंगल में भाग रहा होता है। उसका पैर एक लकड़ी से टकराने पर वह घायल हो जाता है और वह हिल नहीं पाता। तभी दो आदमी कुल्हाड़ी लेकर उसके पास आते हैं। उनमें से एक उसे अपनी कुल्हाड़ी से मार देता है और सीन यहीं पे कट हो जाता है। फिर माया और उसके बॉयफ्रेंड रायन को दिखाया जाता है, जो अपनी पांचवी रिलेशनशिप एनिवर्सरी मनाने के लिए अपने शहर से कहीं बाहर घूमने के लिए निकले हुए थे। वे काफी रोमांटिक हो रहे थे कि अचानक एक ट्रक की चपेट में आने से बाल बाल बच जाते हैं। फिर हमें पता चलता है कि रायन को अस्थमा की बीमारी है, इसलिए उसकी सांसें फूलने लगती है, जिसके लिए वो एक इनहेलर लेता है। तभी माया देखती है कि उसके मोबाइल का जीपीएस काम नहीं कर रहा है, तो वो एक इवेंट टाइट शहर पहुंचते हैं और एक रेस्टोरेंट में कुछ खाने के लिए रुकते हैं। रेस्टोरेंट में वे एक जोड़े से मिलते हैं जो बताते हैं कि आज उनकी भी एनिवर्सरी है। माया बताती है कि वह और रायन पाँच साल से एक दूसरे को डेटिंग कर रहे हैं, लेकिन अभी तक शादी नहीं की, जो सुनकर आसपास के लोग अजीब रिएक्शन देते हैं। जब वो अपना बिल पे करने के लिए काउंटर पर जाते हैं तो उन्हें जेफ नाम के एक आदमी के बारे में पता चलता है, जिसे आखिरी बार इसी रेस्टोरेंट में देखा गया था और तब से वह लापता है। जब वे अपनी कार में वापस आते हैं तो वे देखते हैं कि उनकी कार स्टार्ट नहीं हो रही है। तभी रूडी नाम का एक कार मैकेनिक उनके पास आता है, जो उनकी कार चेक करके उन्हें बताता है कि उनके कार का अल्टरनेटर खराब हो चुका है और उसे बदलने की जरूरत है, उसे रिप्लेस करना पड़ेगा। वो एक्सप्लेन करता है कि नया पार्ट डीलर से लेकर आना पड़ेगा, लेकिन डीलर का दुकान ऑलरेडी बंद हो चुका है, तो वो अपने पार्टनर को कल सुबह पार्ट पिक करने भेज सकता है। माया पूछती है कि क्या आसपास कहीं रुकने की जगह है, तो वह बताते हैं कि एक एयरबीएनबी पास में है। रियान सोचता है कि रूडी ने उन्हें रेस्टोरेंट में जाते हुए देखा होगा और उस वक्त हमारी कार को खराब कर दिया होगा, लेकिन माया उसको ज्यादा पैनिक ना होने के लिए कहती है और रूडी को थैंक्स बोलती है। रूडी ऑफर करता है कि उसका पार्टनर उन्हें वहां छोड़ देगा। तभी सैली बताती है कि वो उन्हें छोड़ देगी क्योंकि उसकी शिफ्ट दस मिनट में खत्म हो रही है और वो उसी तरफ जा रही है। तो अब वह रूडी को अपनी गाड़ी ठीक करने के लिए दे देते हैं। तभी वहाँ दो क्यूट से बच्चे आकर उनको एक पेपर देते हैं जिन पर लिखा था कि गॉड तुम दोनों की हिफाजत करे। इनको पेपर देने के बाद वह बच्चे वहां से चले जाते हैं। वो लड़की इन्हें जंगल के बीचों बीच एक घर पर ले आती है जहां कोई भी नहीं रहता था और फिर वो वहां से चली जाती है। अब ये दोनों अंदर आते हैं। यह घर इनकी एक्सपेक्टेशन से काफी अच्छा था। रायन फ्रिज में बियर रखता है, मगर फ्रिज तो खराब था, लेकिन वहां पे एक नोट पे घर के ऑनर का नंबर था। तो माया उस नंबर पे फोन करती है और फ्रिज सही करने के लिए किसी को भेजने के लिए कहती है। फिर दोनों कुछ देर बाहर बैठकर बातें करते हैं और फिर रोमांस करने लगते हैं कि तभी कोई दरवाजे पे नॉक करता है। बाहर एक लड़की खड़ी होती है, बट अंधेरे की वजह से उसका फेस नजर नहीं आ रहा था और वो पूछती है क्या यहाँ तमारा है? तो रायन कहता है नहीं, आप शायद गलत जगह पर आ गई हो। वो कुछ देर इन्हें देखती है और यहाँ से चली जाती है। अब ये दोनों बातें कर रहे होते हैं कि अचानक रायन को याद आता है कि उसकी इनहेलर तो कार में ही रह गई है। रायन कहता है बाहर एक बाइक खड़ी है जिस पर वे टाउन जाएगा और फिर इनहेलर लेकर तुरंत वापस आ जाएगा। मगर माया कहती है कि उसे बहुत भूख लग रही है तो वो बाहर से कुछ खाने के लिए भी लेते आए। अब रायन के जाने के बाद माया कॉल में अपनी दोस्त टैपी से बातें करने लगती है, मगर फिर से कोई दरवाजे पे जोर जोर से नॉक करता है, पर माया दरवाजा नहीं खोलती और यह देखती है कि वहाँ पे वही लड़की है जो फिर से उसे तमारा के बारे में पूछ रही होती है, जिस पर माया उसे डांट कर कहती है कि यहाँ कोई तमारा नहीं है और वो उसे वहाँ से जाने को कहती है। इस बीच कोई इसके घर के अंदर आ चुका होता है, मगर माया अभी इस बात से अनजान थी कि कोई उसके घर पर भी है। अब माया परेशान हो जाती है और रायन को कॉल करके घर जल्दी आने को कहती है। रायन कार से अपना इनहेलर लेने के लिए जाता है तो रूडी वहाँ आ जाता है, क्योंकि उसे लगा कि कोई चोर चोरी करने आया है। पर रायन उसे बताता है कि मैं गाड़ी में अपनी एक चीज लेने के लिए आया हूँ और अब मैं वापस जा रहा हूँ। रायन अपने और माया के रात के डिनर के लिए कुछ ले लेता है। वहीं घर पर माया नहा रही होती है, जिसे ग्लास से कोई देख रहा था, लेकिन जब माया मुड़कर देखती है तो वहाँ कोई भी नहीं होता। फिर वो नहाकर बाहर आती है और अपने बालों को सुखा रही होती है तो अचानक से उसके घर की लाइट चली जाती है। माया मोबाइल की टॉर्च लेकर घर की फ्यूज चेक करने जाती है, जहां एक अलमारी के अंदर उसे बहुत से मास्क दिखाई देते हैं। वहीं बगल में उसे फ्यूज बोर्ड भी दिख जाता है, पर एक्सीडेंटली उसके हाथ से फोन नीचे गिर जाता है। ऊपर उठकर देखती है तो कोई मास्क पहने उसके पीछे खड़ा होता है। वह डरकर भागते हुए ऊपर आकर खुद को एक कमरे में बंद कर लेती है। कुछ देर बाद रायन घर आ जाता है और वो माया के पास जाता है। माया उसे मास्क वाले आदमी के बारे में बताती है। फिर दोनों साथ में जाकर लाइट ठीक करते हैं। दरवाजे पर एक बार फिर से दस्तक होती है और इस बार रायन गुस्से से बाहर जाकर उस लड़की को बहुत बातें सुनाता है तो वो भागकर जंगल की तरफ चली जाती है। अब वो दोनों बैठकर डिनर कर रहे होते हैं तो ऊपर से खून टपकने लगता है और जब वह दोनों ऊपर देखते हैं किसी जानवर का कटा हुआ सर होता है, जो देखकर दोनों काफी घबरा जाते हैं। तुरंत वो लोग घर के सारे दरवाजे और खिड़कियां बंद कर देते हैं। तभी बाहर से एक आदमी अपनी कुल्हाड़ी से दरवाजे को तोड़कर अंदर आ जाता है, जिससे बचने के लिए रायन और माया खुद को एक कमरे में बंद कर लेते हैं। वह अब उनके कमरे के डोर को तोड़ने की कोशिश कर रहा होता है, मगर वो वहां से चला जाता है। दोनों बहुत ज्यादा डर जाते हैं। फिर रायन आहिस्ता आहिस्ता आगे जा रहा होता है। माया भी उसके पीछे पीछे आ जाती है और जब वह दोनों घर से बाहर आते हैं तो वो देखते हैं कि उनकी फोन को उस मास्क मैन ने तोड़ दिया है ताकि वे किसी से कांटेक्ट ना कर सके। अब वे घर से बाहर आकर उस बाइक से भागने वाले थे, पर वो आदमी उस बाइक में आग लगा देता है। वह दोनों डर कर फिर से घर के अंदर एक कमरे में आ जाते हैं और बाहर वो मास्क वाला आदमी म्यूजिक ऑन कर देता है। अब दोनों पूरी तरह से फंस चुके थे क्योंकि बाहर दो मास्क वाले हंटर उनका इंतजार कर रहे थे। रायन और माया बाहर जाने का रास्ता तलाश कर रहे होते हैं। माया देखती है कि कमरे में एक वेंटिलेटर है जो जमीन के नीचे से होकर बाहर की ओर जा रहा था, तो ये वेंटिलेटर खोल के उसके अंदर से जाने लगते हैं जहां काफी अंधेरा होता है। ये काफी खामोशी से जा रहे होते हैं कि माया के हाथ में एक कील धंस जाती है, जिसकी वजह से इसके मुंह से हल्की सी चीख निकल आती है। तो रायन उसे चुप करता है, पर ऊपर खड़ी मास्क वाली लेडी को इसकी आवाज आ जाती है तो वो चेक करने आती है, लेकिन फिर वापस चली जाती है। अब वो लेडी पियानो बजाने लगती है जिसके हाथ में बहुत बड़ा चाकू होता है। रायन माया के हाथ पर पट्टी बांधता है, वह दर्द की वजह से बहुत रो रही होती है। अब ये जैसे तैसे करके एक आउट हाउस में पहुंचते हैं जहाँ पे उन्हें एक कुल्हाड़ी मिलती है जिसे वे माया को देकर ऊपर बंदूक लेने चला जाता है। माया नीचे अकेली होती है तो वो मास्क मैन पीछे से आकर माया पर हमला कर देता है। रायन सही टाइम पे आके बंदूक चलाता है, इससे वो दोनों भाग जाते हैं। फिर ये दोनों घर की तरफ आने लगते हैं तो उन्हें कोई मैन डोर के पास दिखता है। उन्हें लगता है कि ये मास्क वाला आदमी है तो ये चुपके से जाकर उसे शूट कर देता है। पर जब वे सामने आकर देखते हैं तो ये मास्क वाला आदमी नहीं बल्कि उस घर का ओनर था जो अपने घर आया हुआ था। उन्हें इस बात से काफी दुख होता है कि उसने एक गलत आदमी को शूट कर दिया। वहाँ उन्हें उसकी कार भी दिखती है तो वो की को लेकर कार के अंदर जाते हैं जहाँ माया को एक सेल फोन मिलता है और वो पुलिस को कॉल करने लगती है कि अचानक एक ईंट कार पे पड़ती है, मतलब वो हंटर फिर से आ गए। रायन कार को स्टार्ट करने लगती है तो स्केयरक्रो एक ट्रक से उसके कार को ठोकने लगता है और एक ट्री में फंसा देता है। तो माया कार की विंडो से निकल जाती है मगर रायन का टांग कार में फंस जाता है। तब वो माया को वहां से भागने के लिए कहता है पर वो मना करती है। रायन फिर से उसे जोर से भागने को कहता है तो वो जंगल की तरफ भाग जाती है। अब रायन अपनी बंदूक उठाकर स्केयरक्रो पर हमला करने जाता है पर वो ट्रक पे नहीं होता। तभी वो सामने से आकर अपनी कुल्हाड़ी से अटैक करता है तो रायन उस पर बंदूक से हमला कर देता है जिससे वो वहां से भाग जाता है। अब रायन भी कार से निकलकर माया को ढूंढने के लिए जंगल में चला जाता है। माया जंगल में भाग रही होती है क्योंकि उसके पीछे लेडी हंटर होती है। माया खुद को एक गड्ढे के नीचे पत्तों में छुपा लेती है। लेडी हंटर इधर आती है और ऐसा लगता है इसने माया को देख लिया, मगर वो वहां से चली जाती है और उसके जाने के बाद माया पुलिस को कॉल करके वहां उसकी जान बचाने को कहती है, पर सिग्नल सही ना होने पर ठीक से बात नहीं हो पाती। अब ये बाहर निकल के भागने लगती है, बट इस बार टॉर फेस स्ट्रेंजर उसको मारकर अपने साथ लेके जाने लगती है। रायन भी जंगल में होता है और उसे सांस लेने में दिक्कत हो रहा होता है और इनहेलर भी उसके पास नहीं होता, मगर किस्मत से उसको एक बोतल मिल जाती है जिससे वो टेम्पोरली इनहेल कर पाता है। बोतल की आवाज सुन के मैन हंटर यहाँ पे आता है, मगर रायन यहाँ से जा चुका था। रायन को लेडी स्ट्रेंजर दिखती है तो वो पीछे से उस पर बंदूक रख के माया के बारे में पूछता है, मगर वो तो डांस करने लगती है। रायन उससे फिर पूछता है, मगर तब तक मैन हंटर वहां आकर उसको मारकर बेहोश कर ले जाता है। दोनों जब होश में आते हैं तो वो खुद को घर के अंदर चेयर में बंधा पाते हैं। रायन माया को सराहना देता है कि कुछ नहीं होगा, सब कुछ सही हो जाएगा, हम यहाँ से निकल जाएंगे। फिर वो माया को शादी के लिए प्रपोज भी करता है और माया उसको जवाब में हाँ कर देती है, मगर लेडी हंटर को गुस्सा आता है और वो रायन को चाकू से स्टेप करके नीचे गिरा देती है। देखते ही देखते माया के आंखों के सामने ही रायन अपना दम तोड़ देता है। माया इनसे पूछती भी है कि तुम ऐसा क्यों कर रहे हो, हमने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है? तो उसको जवाब मिलता है कि यहाँ रहना मना है। माया गुस्सा होकर स्केयरक्रो को गाली देती है तो फिर स्केयरक्रो माया को भी स्टेप कर नीचे गिरा देता है। ये तीनों उन्हें देख रहे होते हैं कि इन्हें पुलिस के सायरन की आवाज आती है और पुलिस के आने से पहले ये ट्रक में बैठ के यहाँ से निकल जाते हैं। फिर एंड में हम माया को देखते हैं जो किस्मत से बच गई थी, जिसे हॉस्पिटल में एडमिट किया गया था और इसके साथ ही मूवी यहीं पे एंड हो जाती है। मूवी कैसी लगी दोस्तों मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।